नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का एक बार फिर से the IR show में। दोस्तों, आज हम लोग एक थोड़े से अलग टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में सर्कुलेट हुआ है और ये भारत के इंटरनल सिक्योरिटी के टॉपिक से जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और ये जो टॉपिक है, आप यहाँ इसको आप थंबनेल में देख ही सकते हैं, Assam-Mizoram border dispute. तो दोस्तों, खबर ये है कि छः जो है असम के जो पुलिस के जो जवान हैं वो शहीद हो गए। ये दोनों दोनों जो राज्य हैं असम और मिज़ोरम, दोनों राज्यों की आपसी जो विवाद में कल हिंसक रूप ले लिया था। और उस हिंसक रूप लेने के बाद क्या हुआ कि छः जो असम के पुलिस के जो जवान थे वो शहीद हो गए और कई जो है घायल भी हैं। और अब इसको लेके विवाद क्या है और दोनों पक्षों का एक दूसरे के ऊपर आरोप क्या है, इन सब चीज़ों को लेके हम लोग अपनी चर्चा को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बात दरअसल ये है कि यहाँ पे आप मैप में एक आप देख सकते हैं कि ये आप यहाँ देख सकते हैं मिज़ोरम और असम का ये मैप है, जिसमें आप देख सकते हैं आपको तीन जो है एजवाल, कोलासिब और मामित, ये मिज़ोरम में दिख रही हैं डिस्ट्रिक्ट। और ये आपको करीमगंज, हैलाकांडी और कछार, ये आपको डिस्ट्रिक्ट दिख रही हैं। और साथ ही साथ लैलापुर, जहाँ पे इस समय विवाद हुआ था, ये आपको असम के हिस्से में दिख रही हैं। बाकी जो नीचे मैंने आपको दिखा रखी हैं एजवाल, कोलासिब और मामित, ये आपकी मिज़ोरम में है। और इन्हीं तीनों डिस्ट्रिक्ट के इनमें और असम की जो कछार डिस्ट्रिक्ट है विशेष रूप से वहाँ पे जो है विवाद चलता रहता है। और दोस्तों, जो ये विवाद है करीबन एक सौ चौंसठ किलोमीटर की जो लंबाई का जो बॉर्डर है दोनों के बीच में है। आप लोग अगर बहुत से लोग नहीं जानते होंगे तो मैं आप लोग को बता दूं कि पहले मिज़ोरम जो है वो असम का ही पार्ट था और इनफैक्ट लगभग सभी नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स जो हैं वो असम का ही पार्ट होती थी। लेकिन जब बाद में असम से मिज़ोरम अलग हुआ तो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था नॉर्थ ईस्ट के लिए स्पेशली, जिसमें से क्या किया गया था कि असम में से जो है वो कई राज्यों को जो है गठित किया गया था, जिसमें आपका मणिपुर है, नागालैंड है और त्रिपुरा है, ये सब स्टेट वहाँ से अलग हुई थी असम से। और साथ ही साथ जो आपका मिज़ोरम है और जो अरुणाचल प्रदेश है, इनको यूटी का दर्जा दे दिया गया था। लेकिन बाद में क्या किया गया, 1987 में मिज़ोरम को जो है वो स्टेटहुड का जो है वो दर्जा दे दिया गया। लेकिन जो इनके बीच में जो डिस्प्यूट था वो जो है वो कभी जो है वो सेटल नहीं हुआ। और देखिए, उसका कारण ये है कि ये डिस्प्यूट बहुत ही पुराना है। ये डिस्प्यूट की अगर बात की जाए तो ये करीबन 100 साल पुराना है। इस डिस्प्यूट की जो जड़ में वो दो नोटिफिकेशंस हैं। इसको हम लोग अगर समझ लेंगे तो सारा डिस्प्यूट हम लोग को समझ में आ जाएगा। जो दो डिस्प्यूट, ये जो डिस्प्यूट है, जो दो नोटिफिकेशन जो इससे रिलेटेड हैं, वो एक है आपकी 1875 की नोटिफिकेशन और एक 1933 की नोटिफिकेशन। जो 1875 की जो नोटिफिकेशन है उसमें जो बॉर्डर था मिज़ोरम के बीच में और असम के बीच में, उसको जो डिमार्केट करने के लिए जो जो पैरामीटर बनाया गया था, उसमें ये माना गया था कि जो कछार का जो रीजन है असम का और जो Lushai hills है, पहले मिज़ोरम को Lushai hills ही कहते थे, तो Lushai hills और जो कछार मैदान है उन दोनों के बीच में जो एरिया है वही दोनों के बीच में बॉर्डर का काम करेगा। लेकिन बाद में 1933 की जो नोटिफिकेशन थी उसमें क्या किया गया कि जो मणिपुर और Lushai hills के बीच में जो बॉर्डर है उसको बनाया गया। अब इसी को लेके दोनों में क्या होता रहता है, ये कॉन्फ्लिक्ट चलता रहा तभी से, क्योंकि अब जो असम के लोग हैं वो क्या करते हैं, ये आपका जो 1933 की जो नोटिफिकेशन है 1933 की, उसी को अपना ये आधार मानते हैं बॉर्डर डिमार्केशन का। जबकि जो मिज़ोरम के जो लोग हैं वो ये मानते हैं कि जो 1875 की जो नोटिफिकेशन थी जो ब्रिटिशर्स के समय में, जिसमें Lushai hills और कछार के बीच में जो बॉर्डर था उसको माना गया था बॉर्डर का आधार, उसी को माना जाए। क्योंकि 1933 के में मानते हैं जो मिज़ो के जो नेता हैं और जो मिज़ो की जो जनजातियाँ हैं वो ये मानती हैं कि उसमें कोई भी, जब 1933 के जब डिमार्केशन की बात की जाती है तो उसमें मिज़ो का कोई भी प्रतिनिधित्व नहीं था, मिज़ो लोगों का। इसलिए मिज़ो लोग जो क्या करते हैं वो 1933 की डिमार्केशन नहीं मानते, जबकि असम के जो लोग हैं वो 1933 की ही डिमार्केशन मानते हैं। तो इस चीज़ को लेके तब से जो है ये कभी भी डिस्प्यूट शांत नहीं हुआ, जिसकी वजह से आज तक जो है इनके में छुटपुट घटनाएँ जो हैं वो देखने को मिलती ही रहती हैं। तो दोस्तों ये जो आपका जो देखने को इसमें मिलता है, बेसिकली इसमें जो है ये वाला जो आप रीज़न देख रहे हैं, ये वाला, इसी रीज़न में आपके जितने भी जो है वो डिस्प्यूट और जितने भी संघर्ष जो होते हैं वो होते हैं। और यहीं पे जो है पिछले साल अक्टूबर में भी 2020 में अक्टूबर में भी जो है यहाँ लड़ाई हुई थी। और रीज़न उसका ये था कि जो मिज़ो लोग थे उन्होंने ये कहा कि जो असम के कुछ लोग थे उन्होंने ये जो आपका नो बॉर्डर जोन एरिया है, जैसे दोनों बॉर्डर के बीच में डिस्प्यूट है तो दोनों राज्यों की तरफ से मिल के क्या किया था, एक सेपरेट सी एक लाइन बना दी गई थी नो बॉर्डर जोन करके, कि जो मिज़ो के जो लोग हैं वो इधर रहेंगे और जो असम के लोग हैं वो इधर रहेंगे। तो पिछले साल अक्टूबर में ये हुआ था कि जो यहाँ जो कुछ सेटलमेंट्स बनी हुई थी उन सेटलमेंट्स को क्या किया था कि मिज़ो लोगों का ऐसा आरोप था कि असम के लोगों ने आके, लोकल्स ने आके यहाँ पे जो है इनकी ये जो रिसल्ट सेटलमेंट्स थे लकड़ी के, उनको जो है जला दिया था, जिसके बाद जो है वहाँ पे फिर से जो है तनाव बढ़ गया था। अब मिज़ो लोगों का ये कहना है कि जिस ज़मीन पे जो आज असम के लोग बैठे हुए हैं, मतलब इसका एरिया वो बहुत समय से जो है वो मिज़ो लोगों के ही हमेशा अधिकार में रहता था और वहाँ मिज़ो लोग सालों से जो है वहाँ पे कृषि इत्यादि के कार्य करते आए थे। तो इसलिए जो है जो असम के जो लोगों का जो दावा है वो झूठा है, जबकि असम के लोगों का ये कहना है कि जो डिमार्केशन है वो एकदम सही से हुआ था और असम के लोग उस डिमार्केशन का जो पालन है वो पूरा कानून के तहत कर रहे हैं। अब कल की जो दोस्तों घटना हुई है उसमें ये हुआ है कि कल की घटना में जो अब कहा जा रहा है कि कुछ जो थे वो मिज़ो के लोग जो थे वो अपना आ गए असम की तरफ, और असम की तरफ उन्होंने क्या किया कि कुछ जो असम के लोगों ने अपना सेटलमेंट बना रखा था उनको जो है इन्होंने उखाड़ दिया और उसके बाद पत्थरबाजी भी की। और इसके एवज में फिर क्या हुआ कि जो असम की जो पुलिस थी उस कछार रीजन की, उसने क्या किया कि रिटेलिएट किया। तो बाद में क्या हुआ, ये चीज़ ज़्यादा तीव्र हो गई और इंटेंसिफाई होने की वजह से जो है वहाँ पे हिंसा हो गई और छः जो थे जवान जो है वो मार दिए गए, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो मैप में आपको ये चीज़ क्लियर है। साथ ही साथ अब असम के लोगों का क्या कहना है कि वहाँ से जो है मिज़ो के लोगों ने क्या किया था, ज़बरदस्त पथराव किया था। और मिज़ो के लोगों का अब ये कहना है कि वहाँ के जो पुलिस वाले थे और जो लोकल्स थे वो सब आके उन्होंने क्या किया कि जो मिज़ो के जो एरिया थे, यानी मिज़ोरम का जो बॉर्डर है, वहाँ पे आके लोगों को परेशान किया और पत्थरबाजी की और रॉड से हमला किया। तो अब दोनों जो राज्य हैं और जो दोनों राज्यों के जो सीमा पे जो पुलिस है और जो सीमा पे जो उनके लोग हैं, वो लोग एक दूसरे के ऊपर आरोप लगा रहे हैं कि गलती दूसरे की है। और इस बीच जो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को भी जो है इसमें इंटरवीन करना पड़ा है। मामला इतना ज़्यादा बढ़ गया क्योंकि आप समझ सकते हैं कि असम के छः जो पुलिस वाले थे उनके जो है जान चली गई, जिसकी वजह से मामला जो है वो कुछ ज़्यादा ही ये जो है तीव्र हो गया। और इन लोग के बीच में तो संघर्ष है वो चलता रहता है। आप लोग को याद होगा कि 2018 के ही आसपास में एक फिर से इन लोग के बीच में सीमा विवाद हो गया था असम और मिज़ोरम के बीच में। तो एक जो नेशनल हाईवे है, जब आप मैप देखेंगे तो मैप में आप देखेंगे तो जो भी जो नेशनल हाईवे है वो असम से ही होके जाता है मिज़ोरम में। तो इसलिए क्या था कि यहाँ पे जाने के लिए कोई और हाईवे तो है नहीं, तो इसलिए वहाँ पे के जो लोगों लोग थे उन्होंने क्या किया था, कुछ समय के लिए अनिश्चितकालीन एक तरीके से ब्लॉकेड लगा दिया था नेशनल हाईवे पे, जिससे जो ज़रूरी सामान है वो मिज़ोरम पहुँच नहीं पा रहा था। जिसके बाद बाद में केंद्र सरकार को इंटरवीन करना पड़ा था और काफ़ी बातचीत के बाद जो है वो फिर से लोकल्स ने वहाँ पे जो है वो रास्ता खोल दिया था, जिसके बाद मिज़ोरम के लोगों को सप्लाई जो थी एसेंशियल कमोडिटीज़ की वो मिल पाई थी। तो दोस्तों यही है मेन जो आपका जो डिस्प्यूट का जो कारण है वो यही है कि दो नोटिफिकेशंस, एक 1875 की, एक 1933 की, और दोनों को ही लेके दोनों में विवाद है। असम वाले 1933 की जो नोटिफिकेशन है उसको मानते हैं और मिज़ोरम वाले जो हैं वो 1875 की नोटिफिकेशन को मानते हैं। बाकी यहाँ पे आप एक पुराना मैप जो है आप देख सकते हैं, Lushai hills नीचे देख सकते हैं जिसको आज के समय मिज़ोरम कहा जाता है, और इसी को जो है अलग किया गया था बाद में 1971 में, और फिर उन्नीस सौ सत्तासी में राज्य का दर्जा दिया गया था। इधर आप ये देख सकते हैं जहाँ पे जो डिस्प्यूट हुआ था लेफ़्ट साइड में लैलापुर, और ये कोलासिब। तो यही है इनके मेन डिस्प्यूट के एरिया जहाँ पे डिस्प्यूट होता रहता है। और ये करीबन एक सौ पैंसठ किलोमीटर का जो ये बॉर्डर है जो कि काफ़ी डिस्प्यूटेड है, ये यहीं पे जो है वो डिस्प्यूट हमेशा अराइज होते रहते हैं। इस साल फरवरी में भी कुछ संघर्ष देखा गया था, पिछले साल अक्टूबर में हुआ ही था। मैंने आपको बताया कि जब जब झोपड़ी जो कुछ थी उनको आग लगा दी गई थी। तो इस तरह की घटनाएं होती रहती है, लेकिन इस बार हिंसा कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई। तो अब इसके लिए जो है केंद्र सरकार को इससे सख्ती से निपटना चाहिए और इसका कुछ एक मिल के बातचीत करके इसका कोई एक हल निकालना चाहिए, ताकि जो है एक वहाँ जो लोकल जो लोगों में इसको लेके काफ़ी सेंटिमेंट्स जो भरे हुए हैं वो सेंटिमेंट्स जो है वो शांत हों और लोगों के बीच में एक शांति का जो है एक रास्ता निकल सके। क्योंकि दोस्तों ये डिस्प्यूट शांत होने के बजाय समय-समय पे बढ़ता ही जाता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा और पूरा क्लियर हो गया होगा कि ये डिस्प्यूट है क्या और इस डिस्प्यूट का कारण क्या है। आप अपनी राय जो है वो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करिए। जिन्होंने सब्सक्राइब ना किया हो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। Thank you दोस्तों, thank you for watching the video and thank you for your support. जय हिंद, जय भारत।